गुड मॉर्निंग स्टुडेंस आप सभी का एसको सले जूकेसन में स्वागत है और हम सभी पेरेंट्स चाहते हैं कि हम और हमारे बच्चे इंग्लिस में ही बात करें, इंग्लिस में ही बोलें और यह तभी समभव है जब हम इंग्लिस को अच्छे से समझेंगे तो इसके ल जरूरत है कि हमारी इंग्लिस की vocabulary strong हो तो vocabulary strong करने के लिए हम लेकर आये हैं daily English words की नई सीरी जिसमें कि हम हर रोज इंग्लिस के five new words पांच नए शब्द सीखेंगे और उनका प्रियोग वाक्य में कैसे करेंगे वो भी सीखेंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइ लेकर बैठ जाना है और इन सभी words के meaning जो भी कुछ इसके बारे मैंने दिखा है वो आपको note करना है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले अपने पास है add a double d add add verb है और इसका हिंदी meaning होता है जोड़ना या मिलाना अब add का opposite words opposite यानि कि विलोम शब्द क्या होगा add का opposite होग subtract s-u-b-t-r-a-c-t subtract चलिए वाक्य में प्रियोग सीख लेते हैं add some water यानि कि कुछ पानी मिलाओ add means मिलाना जोड़ना अगला sentence और देख लेते एक please add my name in the list किरप्या list में मेरा नाम जोड़ ले ठीक है तो add आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि a double d add add means जोड़ना जोड़ना या मिलाना और इसका opposite होगा add का subtract वो वाक्य में प्रियोग भी हमने करना सीख लिया है आप हम लेते हैं अपना अगला word अगला word हमारे पास है after after का meaning होगा बाद में या पश्चाद और ये हमारी preposition है ये जो मैंने bracket में लिखे हुए है ये preposition या ये क्य है verb है noun है adjective है वो सारी चीज़े लिख रखी है after का opposite words हमारे पास होगा before after और इसका opposite हो जाएगा before चलिए हम वाक्य में प्रियोग कर लेते हैं I went to bed after eating या eating my dinner कि मैं अपना डिनर करने के बाद बिश्टर पर चला गया सोने चला गया रमेश came after me रमेश मेरे बाद आया after का प्रियोग तुमने शीख लिया है कि after means होता है बाद में और ये preposition होती है meaning होता है बाद में या पश्चात और आक्टर का विलोम शब्द opposite word यहां पे होता है बी फोर ठीक है next word अपने पास है एगो ए जी ओ एगो एगो means पूरूर या अतीतकाल यानि कि पीता हुआ समय और एगो एडवब है एगो का opposite words होगा here after एगो means पहले अब से पहले जो समय हो लिया और here after का मतलब होता है आगे आने वाला जो समय होगा एगो का opposite word अपने पास होगा here after चली इसकी sentence बना कर देखते हैं they went five means एगो कि वे पांच बिनट पहले चले गए तो एगो means पहले he was killed a few days एगो वे मारा गया कब कुछ दिनों पहले few days एगो तो एगो के ये हमने sentence बना लिये है और एगो means होता है पहले ये एड़ वब है और एगो का opposite words होता है here after तो हमने जान लिया एगो को next word हमारे पास है able a-b-l-e able able means योग्य समर्थ able means योग्य या समर्थ और ये हमारा adjective है अब able का opposite words होता है unable able means योग्य होना और unable योग्य नहीं है तो चलिए देखते हैं इनका sentence बनाते है राम is not able to work properly राम काम वाक प्रोपरली वोग मिन्स चलना जाना तो राम चलने में अच्छे से चलने में समर्थ है कि यानि चलने में able नहीं है समर्थ नहीं है नेक्स्ट अपना देखते हैं sentence संगिता is not able to do this work संगिता यह काम करने में समर्थ नहीं है काम करने के योग्य नहीं है तो हमने जाना able able means smart और able का opposite word होगा unable able means कोई काम कर सकना किसी चीज में समर्थ होना और unable means समर्थ नहीं होना नेक्स्ट वर्ड हमारे पास है above a-b-o-v-e above above means उपर above means उपर अब above का opposite होगा below below above means उपर और below means नीचे above हमारा adjective है अब देख लेते हैं इसके वाक्य में प्रियोग तो sentence कैसे बनाएंगे the plane flew above the clouds हावाई जहाज clouds के बादलों के उपर उड़ रहा है उड़ा बादलों के उपर उड़ा अगला sentence देखते हैं put your hands above the table अपने हाथ table के उपर रखो मेंज के उपर रखो above means हो गया उपर तो above means उपर adjective है और इसका opposite word होगा below उपर नीचे ठीक है तो यह थे आज की पाथ sentence next video में पढ़ेंगे अगले 5 sentence और यह series हमारी चलती रहेगी तो आपको आज से ही अपने एक notebook बना लेनी है उसमें सारे words, words meaning, opposite words और sentence जो कुछ भी इस वीडियो में मैंने बताया है वो आपको note करना है और उसको अच्छे से learn करना है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो क लाइक कर देना, share कर देना ताकि अधिक से अधिक और बच्चे भी इसका फायदा उठासके और वो अपनी vocabulary stronger करसके अच्छे से English से सीख सके और वीडियो में बताये गए 5 words में से किनी 2 word का अपना sentence बना के आप comment box में लिखोगे और जो भी students भेज रहा है वो नीचे अपनी class और नाम अवस्य ही लिखेगा यह तुम्हारा homework है और देखूंगी कि इससे कितने बच्चे इस यह काम कर पा रहे हैं थैंक्यू